सुप्रभात प्यारे बच्चों, एक बार फिर से हिंदी कक्षा में आप सबका स्वागत है। प्यारे बच्चों, आज हम ई की मात्रा की दोहराई करेंगे। दोहराई का मतलब है रिवीजन। आइए सबसे पहले समझते हैं। प्यारे बच्चों, छोटी ई की मात्रा जिस भी व्यंजन के साथ आगे लगती है, उसका उच्चारण बदल जाता है। जैसे क कोई की मात्रा की, च कोई की मात्रा ची, प कोई की मात्रा पि, स कोई की मात्रा सी, ग कोई की मात्रा गी, ह कोई की मात्रा ही। आइए अब हम कुछ चित्रों को पहचानें। सबसे पहला चित्र है तकिया, त कि या तकिया। अगला चित्र है सितार, सी ता र सितार। ये है माचिस, मा चि स माचिस। कि श मि श किशमिश। अगला है साइकिल, सा ई कि ल साइकिल। परिवार, प रि वा र परिवार। तो प्यारे बच्चों, अब हम इस तालिका में कुछ एक चित्रों को देखकर दिए गए अधूरे शब्दों को पूरा करने का प्रयत्न करेंगे। जैसे सबसे पहला चित्र है गिटार, दूसरी तरफ अधूरा शब्द लिखा हुआ है। इस अधूरे शब्द में हम ग को छोटी की मात्रा लगाएंगे तो ये बन जाएगा गिटार गिटार। अगला चित्र है नारियल। तो रिक्त स्थान में हम अगर र को छोटी की मात्रा लगाएंगे तो बन जाएगा ना रि य ल नारियल। अब बाकी दो चित्रों को पहचानो और रिक्त स्थान भरने का प्रयत्न करो। प्यारे बच्चों, अब हम कुछ एक वाक्यों को पूरा करने का प्रयत्न करेंगे। हमारे पास चार शब्द दिए गए हैं, रविवार, मिठाई, सितार, पिकनिक। इन शब्दों को हम खाली स्थानों में भरने का प्रयत्न करेंगे। पहला वाक्य है रवि डैश बजा, रवि सितार बजा। दूसरा वाक्य है विमला डैश लाई, विमला मिठाई लाई। तीसरा वाक्य है डैश का दिन था, जी हाँ, रविवार का दिन था। अगला वाक्य है, सब डैश पर गए, सब पिकनिक पर गए। तो प्यारे बच्चों, अब आप इस कार्यपत्रिका को एक बार फिर से हल करने का प्रयत्न करें। धन्यवाद, आपका दिन से शुभ रहे।